हेलो बच्चों, अंतःस्रावी ग्रंथियों में ग्रंथियों में सर्वप्रथम आज हम pituitary gland पीयूष ग्रंथि का अध्ययन करेंगे। पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्लैंड, हाइपोफाइसिस भी कहा जाता है। हाइपोफाइसिस इसलिए कहा जाता है या हाइपोफाइजियल ग्लैंड इसलिए कहा जाता है क्योंकि यह एक अभिवृद्धि के रूप में उपस्थित होती है, जो कि ब्रेन में, ब्रेन के जो हाइपोथैलेमस भाग होता है वहाँ से एक अभिवृद्धि के रूप में उत्पन्न होती है या उपस्थित होती है, अतः इसे हाइपोफाइसिस भी कहा जाता है। ये जो टर्म होती है हाइपोफाइसिस, इसका अर्थ होता है हाइपो अर्थात लोअर साइड, बिलो नीचे की साइड, और फाइसिस is outgrowth, अभिवृद्धि। तो ये ब्रेन की एक अभिवृद्धि के रूप में उपस्थित होती है और इसकी पोजीशन के आधार पर, स्थिति के आधार पर इसे हाइपोफाइसिस भी कहा जाता है। दूसरा नाम इसे मास्टर ग्लैंड या मास्टर ग्रंथि कहा जाता है और उसका रीज़न ये होता है, जिस प्रकार से मास्टर का अर्थ होता है कंट्रोलिंग यूनिट या वो जो कि अन्य सभी के कार्य को रेगुलेट करे, कमांड करे, नियंत्रित करे। तो इसी प्रकार से पीयूष ग्रंथि अन्य जितनी भी एंडोक्राइन ग्लैंड्स हैं, जैसे कि एड्रिनल ग्लैंड है, थायराइड ग्लैंड है या जनद अंग है, इन सभी से hormones के स्त्रवण को नियम, स्त्रवण के साथ साथ उनको संदमित या इनहिबिट भी करना, अर्थात कब कौन सा हार्मोन रिलीज करना है, कब किस हार्मोन को स्टॉप करना है, ये सब जो फंक्शंस होते हैं pituitary gland कंट्रोल करती है ओवर अदर एंडोक्राइन ग्लैंड्स। अगर हम देखें कि संरचनात्मक या एनाटॉमी के आधार पर pituitary gland को देखें तो इससे तो इसे यह माना गया है कि एक्टोडर्मल ओरिजिन होता है, अर्थात यह जनन स्तर जो होते हैं एक्टोडर्म, मीजोडर्म, एंडोडर्म, तो pituitary gland की उत्पत्ति एक्टोडर्म मानी गई है और ब्रेन से यह हाइपोथैलेमस के जो पॉन्स होता है उसके अग्रभाग में उपस्थित होती है और वहाँ एक इन्फंडिबुलम या स्टॉक के द्वारा जुड़ी रहती है। और अगर पोजीशन हम देखें तो नोज़ और ईयर के मध्य अगर स्कल की पोजीशन को लेकर हम 90 डिग्री का एंगल बनाएं तो वहाँ पर हाइपोथैलेमस के बिल्कुल नीचे ये ग्रंथि उपस्थित होती है। अगर नॉर्मल वेट देखें ह्यूमन में तो 500 से 900 मिलीग्राम इसका वज़न होता है। बिल्कुल मटर के एक दाने के समान यह ग्रंथि होती है जो कि अधर भाग में उपस्थित होती है। इस ग्रंथि को पिट्यूटरी फॉसा के बिल्कुल नीचे उपस्थित है, जो कि ऑप्टिक नर्व के बिल्कुल निकट उपस्थित होती है। अब संरचनात्मक रूप से हम देखें तो इसको तीन भागों में विभाजित किया गया है संरचनात्मक आधार पर कि पिट्यूटरी ग्रंथि तीन लोब्स या पालियों में विभाजित होती है। आपको चित्र द्वारा ये स्पष्ट हो जाएगा। इस चित्र में आप स्पष्ट रूप से देख सकते हैं कि तीन पालियों में विभाजित होती है। तो अग्रपाली जो होती है उसे एंटीरियर लोब या एडिनोहाइपोफाइसिस कहा जाता है और जो पश्च पाली होती है उसे पोस्टीरियर लोब पार्स नर्वोसा या न्यूरोहाइपोफाइसिस कहा जाता है। न्यूरोहाइपोफाइसिस या पश्च पाली जो होती है उसमें न्यूरोसिक्रेटरी सेल्स ये होते हैं अनमाइलिनेटेड न्यूरॉन्स, अर्थात अनाच्छादित न्यूरॉन्स होते हैं जो कि हाइपोथैलेमस के सुप्राऑप्टिक और प्रोवेंट्रिकुलर न्यूक्लियाई होते हैं और ये हाइपोथैलेमस से सीधा न्यूरोहाइपोफाइसिस या पोस्टीरियर लोब जो पश्च पाली है वहाँ तक आते हैं और जिस ट्रैक्ट से ये आते हैं इस ट्रैक्ट को हाइपोफाइस हाइपोफाइजियल ट्रैक्ट भी कहा जाता है, जो कि कनेक्शन होता है between nervous system and endocrine system. अर्थात इस पाली का जो उद्भव होता है यह डायनसेफेलॉन के फ्लोर से अधर भाग से होता है। जो दूसरी पाली होती है एंटीरियर लोब या जिसे एडिनोहाइपोफाइसिस कहा जाता है, एडिनोहाइपोफाइसिस का जो ओरिजिन होता है यह स्टोमोडियम की रूफ से होता है, छत से आच्छद जो होता है उससे होता है। और यहाँ जो सेल्स आती हैं वो जो होती हैं उन्हें इन नेक रीजन को इनफंडिबुलम कहते हैं और ये न्यूरोसिक्रेटरी सेल्स उपस्थित होती हैं जो सिर्फ नेक तक उपस्थित होती हैं। आप देख सकते हैं कि न्यूरोहाइपोफाइसिस में न्यूरोसिक्रेटरी सेल्स बिल्कुल नीचे तक आती हैं, जबकि एडिनोहाइपोफाइसिस में ये सिर्फ नेक रीजन तक उपस्थित होती हैं, अतः इसे हाइपोफाइजियल ट्रैक्ट कहा जाता है और ये इनफंडिबुलम जो कि यहाँ तक उपस्थित रहती हैं।
अगर हम देखें कि जो मध्य पाली, तीसरी पाली होती है मानव में, यह हासित हो, हासित होती है, रिड्यूस्ड होती है और इस पाली को कहते हैं पार्स इंटरमीडिया। बिल्कुल एक रूडिमेंट्री structure के रूप में ये उपस्थित होती है और at the time of birth human में, मानव में जन्म के समय यह फंक्शनिंग होती है, उपस्थित होती है, परंतु लेटर ऑन ये रिड्यूस हो जाती है या फंक्शन करना बंद कर देती है, अतः इसका कोई फंक्शन नहीं रहता है। परंतु जन्म के समय या अर्ली स्टेजेस पे ये मेलानिन या जो स्किन का ब्लैक पिगमेंट होता है उसका स्त्रवण करती है। इस प्रकार से ये तीन जो पालियां हैं एनाटॉमिक फॉर्म में, ये तीन पालियां इसमें पाई जाती हैं, एंटीरियर पिट्यूटरी, पोस्टीरियर पिट्यूटरी और इंटरमीडिएट, जो कि ह्यूमन में हासित होता है। ये डिटेल्स आपको यहाँ पर दी गई है कि एंटीरियर पिट्यूटरी एक्टोडर्म या रैटकेज पाउच जिसे कहते हैं, उसका स्टोमोडियम का एक इन्वेजिनेशन अभिवृद्धि होती है। एंडो जो न्यूरोसिक्रेटरी सेल्स होती हैं वो pituitary gland को कंट्रोल करती हैं, इनके फंक्शंस को, यानी कि हाइपोथैलेमस द्वारा ये रेगुलेट होती हैं और जो लगभग संपूर्ण पाली का 80% पार्ट बनाती हैं। इसी प्रकार से पोस्टीरियर पिट्यूटरी जो है वह हाइपोथैलेमस द्वारा सिंथेसाइज hormones को एक तरह से स्टोर करने का कार्य करती हैं और ये hormones लेकर आती हैं मैग्नोसेल्यूलर न्यूरोसिक्रेटरी सेल्स। तो ये संरचना हो गई। अगर हम hormones की बात करें कि pituitary gland कौन-कौन से हार्मोन रिलीज करती है, तो मुख्य रूप से क्योंकि कार्य क्या है अन्य ग्लैंड्स के सिक्रीशंस को कंट्रोल करना, तो रिलीजर्स, ट्रॉपिक और स्टिमुलेटर hormones यहाँ से मुख्य रूप से रिलीज होते हैं। पहले हम एंटीरियर पिट्यूटरी या एडिनोहाइपोफाइसिस द्वारा रिलीज hormones को देखें तो ये मुख्य रूप से होते हैं गोनेडोट्रॉफ, जिनमें कि एफएसएच और एलएच अर्थात फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन और ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन, ये दोनों सेकेंडरी सेक्स hormones मेल और फीमेल में के लिए उत्तरदायी होते हैं और इनका कंट्रोल हाइपोथैलेमस के सिग्नल द्वारा कंट्रोल होता है, जैसे कि G N R H gonadotropic releasing hormone, अर्थात G N R H control करता है pituitary gland को कि एल एच और एफ एस एच कब रिलीज करना है। इसके पश्चात थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन, जो कि किस रिलीजिंग हार्मोन से नियंत्रित हो रहा है, टी आर एच से, थायराइड रिलीजिंग हार्मोन से।
तथा जो प्रोलैक्टिन हार्मोन होता है, प्रोलैक्टिन हार्मोन स्पेशली फंक्शनिंग होगा फीमेल्स में, ह्यूमन में मैमरी ग्लैंड या स्तन ग्रंथियों के लिए, तो वो पीआरएच द्वारा रेगुलेट होता है। और इसी प्रकार होता है ग्रोथ हार्मोन इनहिबिटरी हार्मोन, अर्थात एक निश्चित समय के पश्चात जो ग्रोथ है जिसमें कि लिवर, बोन, मसल्स, इनकी वृद्धि को नियंत्रित करना, तो यह ग्रोथ हार्मोन को कंट्रोल करेंगी। इनहिबिशन या संदमन या उसको कम करके कंट्रोल करना। उसके पश्चात होता है एडिनोकॉर्टिकोट्रोपिक हार्मोन, ये एड्रिनल ग्लैंड्स के लिए उत्तरदायी होता है जो कि मेटाबॉलिज्म को डायरेक्टली इफेक्ट करता है। तो pituitary gland <clears throat> के एंटीरियर जो लोब होगा उससे मुख्य रूप से स्टिमुलेटर्स रिलीज हो रहे हैं और ये स्टिमुलेटर्स हैं follicle stimulating hormone, luteinizing hormone, thyroid stimulating hormone, prolactin hormone और एडिनोकॉर्टिकोट्रोपिक हार्मोन, ग्रोथ हार्मोन। इन सब hormones को रेगुलेट किया जा रहा है हाइपोथैलेमिक सिंथेसाइजिंग रिलीजर्स और इनहिबिटर्स के द्वारा। मीडिएटर इंटरमीडिएट जो लोब है या पाली है उससे संबंधित आपको अभी बता दिया कि वो धी, कुछ समय के लिए फंक्शनिंग होती है और मेलानिन का सिक्रीशन करती है जो त्वचा का वर्णक है। उसके पश्चात ये हासित हो जाती है। इसके पश्चात जो पोस्टीरियर लोब है, पश्च पाली जो है, उससे मुख्य रूप से जो hormones होते हैं ये वास्तव में हाइपोथैलेमस के द्वारा स्रावित किए जाते हैं और न्यूरोहाइपोफाइसिस इसको सिर्फ रिलीज करने का कार्य करती है, इनका ये संग्रहण का कार्य करती है, जबकि इनका निर्माण हाइपोथैलेमस से होता है और इसमें मुख्य रूप से होता है ऑक्सीटो ऑक्सीटोसिन हार्मोन जो कि at the time of birth female reproductive system के लिए मसल्स कॉन्ट्रैक्शन और प्यूबिक सिम्फाइसिस को पार्शियली ओपन करने के लिए ये कार्य करता है। और दूसरा होता है एंटी डायूरेटिक हार्मोन, जिसे अन्य भाषा में हम वैसोप्रेसिन भी कहते हैं। यह जो रीनल फंक्शंस हैं वहाँ पर फंक्शनिंग करता है और वाटर एब्जॉर्प्शन से जल पुनर्अवशोषण या जल अवशोषण से नियंत्रित होता है और बीपी या ब्लड प्रेशर को का भी नियमन करता है। इस प्रकार pituitary gland के आ, जो अग्रपाली है, पश्चपाली है और हाइपोथैलेमस का किस प्रकार रेगुलेशन होता है यह इससे नियंत्रित होता है। इस चित्र में आपको बता दिया गया है कि अग्रपाली के द्वारा कौन-कौन से अन्य ग्रंथियों को रेगुलेट किया जा रहा है और पश्चपाली का नियमन कौन-कौन से स्ट्रक्चर्स पर होता है। पीडीएफ के रूप में आपको ये नोट्स उपलब्ध करा दिए जाएंगे, आप इनको कॉपी में बना लें और hormones की टेबल बनाकर इन्हें लर्न कर लें। Thank you and have a nice time.